Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो क्या आप lauki की सब्ज़ी खाते खाते बोर हो गए हैं? तो don't worry, मैं आपके लिए लाई हूँ एक बहुत ही टेस्टी, यमी और healthy रेसिपी जो कि है lauki और kabuli chana की सब्ज़ी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास जो बेल आइकन आता है उसको प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आगे आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसके लिए ये हाफ़ कप kabuli chana ले लिए थे, जिनको मैंने पाँच से छः घंटे के लिए पानी में सोक करके रखा था और उसके बाद मैंने इसको बॉईल कर लिया है। और देखिए, इसको इतना बॉईल करना है जिससे कि इसका दाना प्रेस करने पर ये आराम से दब जाए। और ये एक medium size की lauki ली है मैंने, तो इतने lauki और चने में आपके पाँच से छः लोगों के लिए सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। और ये मैंने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में ये मैं टू टेबलस्पून refined oil डाल रही हूँ। आप घी भी ले सकते हैं। तो अब इसको हम गरम होने देंगे। और ये देखिए, रिफाइंड ऑयल गरम हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून जीरा। अब जीरा डालने के बाद इसको हम क्रैकल होने देंगे। अब ये देखिए, जीरा क्रैकल हो गया है। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ये वन फोर टीस्पून heeng है। इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है, इसलिए थोड़ी सी हमने ज़्यादा डाली है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन green chili chop की हुई और एक इंच अदरक का टुकड़ा लंबे लंबे स्लाइसेस में कटा हुआ। लंबे स्लाइसेस में कटा हुआ थोड़ा सा सब्ज़ी में देखने में अच्छा लगता है, तो ये मैंने इसलिए लंबे स्लाइसेस में कट कट कर लिया है। आप छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। इसको एक मिनट के लिए हम सौटे कर लेंगे फ्रेंड्स। और एक मिनट तक ये सौटे हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी टू tomatoes महीन चॉप किए हुए। ये मैं टू tomatoes डाल रही हूँ महीन चॉप किए हुए। और इसको डालने के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो ये वन teaspoon red chilli powder है। इसके बाद ये वन टीस्पून dhaniya powder है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून ये गरम मसाला है। इसको हम मिक्स कर देंगे अच्छी तरह। और फिर मैं इसमें डालूँगी सॉल्ट। तो ये वन टीस्पून सॉल्ट है। मैंने सॉल्ट थोड़ा सा चने बॉईल करते समय भी डाला था, तो आप अपने taste के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं।
तो अब इनको हम चा और फ्रेंड्स ये खड़े मसाले भी इसमें डालूँगी मैं। तो ये देखिए एक तेज़पात का पत्ता है, सात से आठ काली मिर्च हैं, एक बड़ी इलायची है, पाँच से छः लौंग हैं, दो छोटी इलायची है और एक इंच ये दालचीनी का टुकड़ा है। एक्चुअली इसको टमाटर डालने से पहले ही डालना था, लेकिन कोई बात नहीं, स्किप हो गया, अब डाल दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा उसमें। तो इसको डालने के बाद मैं इसको ढक कर चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक होने के लिए छोड़ दूँगी। तो देखिए अब इसको ढककर हम चार से पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ देते हैं। और ये देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और अब टमाटर भी गल चुका है, एकदम प्यूरी फॉर्म में आ गया है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये जो चने जो हमने बॉईल किए थे और इसके बाद lauki जो हमने कट करके रखी है, ये lauki मैंने मैंने इसमें डाल दी और अब इसको मिक्स कर देंगे। और जो हमारा चनों का पानी था जिसमें हमने चने बॉईल किए थे वो मैंने फेंका नहीं था, आप भी मत फेंकिएगा, उसी पानी को हम सब्ज़ी में डालेंगे। और ये डेढ़ कप करीब मैंने पानी इसमें ऐड किया है क्योंकि अभी इसको हमें काफ़ी देर कुक करना है क्योंकि हमारी lauki भी गलेगी। तो अब मैं इसमें हाफ़ टी स्पून नमक और ऐड कर रही हूँ क्योंकि lauki गलाने के लिए हमें थोड़ा सा नमक ऐड करना पड़ेगा। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब मैं इसको इसको ढककर करीब पंद्रह मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक होने के लिए छोड़ दूँगी। और अब देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और अब ये हमारी जो lauki है गल गई है। देखिए मैं आपको एक पीस कट करके दिखाती हूँ, ईज़िली कट हो रहा है। अब ये कुक हो गई है हमारी जो lauki है और चने भी थोड़े से और सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून kashmiri laal mirch है ये, क्योंकि फ्रेंड्स ये सब्ज़ी थोड़ी सी स्पाइसी अच्छी लगती है। और ये वन टेबलस्पून kasoori methi है, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर और बहुत अच्छी एक खुशबू आती है। और kashmiri laal mirch इतनी स्पाइसी नहीं होती, कलर अच्छा आ जाता है इससे, इसलिए मैंने डाला है। लेकिन ये फ्रेंड्स सब्ज़ी थोड़ी स्पाइसी बनती है तभी अच्छी लगती है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंग मिर्च को आप कम कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये हाफ़ टी स्पून haldi मैं ऐड कर रही हूँ। ये भी आज मुझसे स्किप हो गई थी। आप लोग कहेंगे कि आज तो मैं सब कुछ भूल रही हूँ, कभी-कभी हो जाता है, सभी हम भूलते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, सब्ज़ी का कलर वही आएगा जो हम चाहते हैं। तो अब इसको मैंने डाल दिया है haldi को भी, और अब इसको हम ढक कर पाँच से छः मिनट के लिए और मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे, जिससे सारे मसाले अच्छे से एक साथ।
तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच से छः मिनट हो गए हैं और हमारी सब्ज़ी का कलर, टेक्सचर बहुत ही प्यारा आया है और बहुत ही प्यारी स्मेल आ रही है इसमें से। आपके बच्चे अगर lauki नहीं खाते होंगे तो इस सब्ज़ी के साथ lauki ज़रूर खा जाएंगे वो वो और जो भी नहीं खाता होगा lauki वो ज़रूर इस सब्ज़ी के साथ खाएगा। तो देखिए मैंने एक सर्विंग डिश में सब्ज़ी को निकाल लिया है और अब इससे मैं हरे धनिए से गार्निश कर दूँगी। तो देखिए कितनी प्यारी हमारी सब्ज़ी लग रही है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। तो ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा और अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा फ्रेंड्स। और इस सब्ज़ी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर में, अपने फैमिली मेम्बर्स को, अपने बच्चों को टेस्ट कराइएगा। I am sure उन्हें बहुत।